नमस्कार दोस्तों, YouTube channel super 7 से मैं मोहित वैष्णव आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, राजस्थान के आर्ट एंड कल्चर में हम दुर्ग का टॉपिक कंप्लीट कर चुके हैं और दोस्तों आज हम जो शुरू करेंगे वो है राजस्थान के महल। राजस्थान के महल में दोस्तों हम कुछ समान प्रकार के जो एक नाम के महल मिलते हैं वो पढ़ेंगे पहले, उसके बाद में जो अलग-अलग जगह पे महल मिलते हैं वो पढ़ेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं, वो करते हैं City Palace. दोस्तों, दोस्तों City Palace है वो हमें तीन जगह प्राप्त होंगे। City Palace में दोस्तों हम तीन जगह देखेंगे, तो एक तो मिलेगा हमें जयपुर में, एक मिलेगा हमें उदयपुर में और दोस्तों एक मिलेगा वो मिलेगा अलवर में। तो पहले शुरू करते हैं City Palace, वो करते हैं उदयपुर का। तो उदयपुर में जो City Palace है उसके बारे में शुरू करते हैं, बाद में हम देखेंगे वो देखेंगे जयपुर का और दोस्तों उसके बाद में हम अलवर का जो City Palace है उसके बारे में देखेंगे। सबसे पहले दोस्तों इनमें देखेंगे कि इनका निर्माता कौन है। दोस्तों जो उदयपुर का City Palace है उसके निर्माता है वो है उदय सिंह जी। तो उदय सिंह जी ने इसका निर्माण करवाया। अब इसका निर्माण कब करवाया गया और ये है कहाँ पर उसके बारे में देखते हैं। उदयपुर का जो City Palace है उसका निर्माण निर्माता है उदय सिंह जी। ये उदय सिंह वही हैं जो प्रताप के पिताजी हैं। तो निर्माता कौन हो गए? उदय सिंह जी। उसके बाद में दोस्तों देखते हैं कि ये है कहाँ पर। ये दोस्तों बना हुआ है पिछोला झील के किनारे, पिछोला झील के पास, झील के पास में ये बना हुआ है उदयपुर का जो City Palace है वो। दोस्तों एक फर्ग्यूसन नामक विद्वान हुए हैं, उन्होंने इन जो उदयपुर के City Palace है उनको एक संज्ञा दी है, वो है विंडसर महल। विंडसर महल। तो याद रखिएगा दोस्तों, किस महल को विंडसर महल कहा जाता है, किस City Palace को विंडसर महल कहा जाता है, तो वो है उदयपुर का City Palace. अब दोस्तों इसके अंदर और क्या-क्या मिलते हैं, तो यहाँ पर मिलता है दोस्तों कृष्णा विलास महल। जो कृष्णा कुमारी थी, जो कृष्णा कुमारी विवाद हुआ था दोस्तों, हमने पढ़ा था, जो इतिहास पढ़ा था हमने मेवाड़ का, उसमें कृष्णा कुमारी विवाद पढ़ा था। उसमें दोस्तों कृष्णा कुमारी को अंत में नवाब रहता है टोंक का, अमीर का पिंडारी, उसके कहने पर दोस्तों जहर दे दिया जाता है। तो वो उसका एक दोस्तों यहाँ महल मिलता है, वो मिलता है कृष्णा महल। तो कृष्णा कुमारी महल या कृष्णा महल उसका नाम मिलता है। अब इसकी क्या कहानी है कृष्णा महल, दोस्तों यहाँ इसको जहर दिया जाता है, तो जहर दिया जाता है, वो कौन सा महल है? कृष्णा कुमारी महल। अब दोस्तों इसके अलावा यहाँ क्या मिलता है, तो यहाँ पर दोस्तों एक मिलता है दिलखुश महल, दिलखुश महल। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर मिलता है, वो मिलता है नव चौकी महल, नव चौकी महल। यहाँ पर मिलता है दोस्तों, वो मिलता है राज आंगन महल, राज आंगन महल। तो ये सब दोस्तों यहाँ पर मिलते हैं। ये हुआ दोस्तों हमारे उदयपुर का जो City Palace है वो। अब दोस्तों इसका निर्माण हुआ था वो बता देता हूँ, ये पंद्रह सौ उनसठ में इसका निर्माण हुआ था। पंद्रह सौ उनसठ में दोस्तों उदयपुर की स्थापना होती है और दोस्तों चौदह सौ उनसठ में जोधपुर की स्थापना होती है, वो हमने देखा ही था। अब दोस्तों हम City Palace पढ़ने जा रहे हैं, वो है जयपुर का। इसके निर्माता कौन है, तो इसके निर्माता है वो है दोस्तों सवाई जयसिंह, सवाई जयसिंह। सवाई जयसिंह ने दोस्तों जयपुर बसाया था और उन्होंने दोस्तों City Palace का निर्माण करवाया था। अब City Palace के बारे में जो जयपुर वाला City Palace है उसकी क्या क्या कहानी मिलती है, उसमें क्या क्या मिलते हैं, तो वो देखते हैं। दोस्तों जिन्होंने जयपुर बसाया था वो थे सवाई जयसिंह, और सवाई जयसिंह के जो शिल्पी थे वो थे विद्याधर भट्टाचार्य। उनकी दोस्तों जो रूपरेखा थी उसके अनुसार दोस्तों जयपुर बसा हुआ है। और दोस्तों जो City Palace है उसके भी जो शिल्पी थे वो थे विद्याधर भट्टाचार्य। तो दोनों के दोस्तों विद्याधर भट्टाचार्य ही हैं शिल्पी, विद्याधर भट्टाचार्य। अब दोस्तों इसके अंदर क्या क्या मिलता है, तो इसमें दोस्तों सात मंजिला है, ये सात मंजिला। उसमें दोस्तों जो पहली मंजिल है वो है सुख निवास महल। सुख निवास महल ये दोस्तों क्या है, इसकी पहली मंजिल। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर क्या मिलता है कि जो इसका प्रवेश द्वार है वो है दोस्तों सिरह ड्योढ़ी। सिरह ड्योढ़ी यह क्या है दोस्तों, यहाँ का प्रवेश द्वार, ये प्रवेश द्वार है। और दोस्तों सुख निवास महल क्या है, यहाँ की जो पहली मंजिल है वो। एक खास मिलता है दोस्तों, दीवान एक खास, और दोस्तों एक बना हुआ है दीवाने आम। तो दीवाने आम को दोस्तों बाद में देखेंगे, पहले दीवाने खास। खास लोगों के बैठने के लिए दोस्तों दीवाने आम, दीवाने खास का निर्माण किया गया था। अब दोस्तों दीवाने खास में क्या है, जो दीवाने खास है दोस्तों उसको कहा जाता है सर्वत्र भद्रो महल। सर्वत्रो भद्र महल ये किसका नाम है दोस्तों, दीवाने खास का अन्य नाम है सर्वत्र भद्र महल, या इसको क्या कहा जाता है दोस्तों, सरबता। ये दोस्तों सामान्य भाषा में इसको सरबता कहा जाता है। अब इसके अंदर दोस्तों जो माधो सिंह सेकंड है, उस माधो सिंह सेकंड के दोस्तों दो चांदी के बड़े पात्र रखे हुए हैं। सबसे बड़े दो चांदी के पात्र यहाँ रखे गए हैं। और दोस्तों ये चांदी के पात्र यहाँ कैसे आए, इन चांदी के पात्रों की क्या कहानी मिलती है दोस्तों। आमेर के एक शासक होते हैं, वो होते हैं माधो सिंह सेकंड। दोस्तों 1902 में ब्रिटेन के सम्राट बनते हैं एडवर्ड सप्तम, और उनका राज्याभिषेक होता है इंग्लैंड में। तो माधो सिंह सेकंड को भी इन्वाइट किया जाता है, तो माधो सिंह सेकंड वहां जाते हैं। और दोस्तों होता क्या है कि माधो सिंह सेकंड को वहां जाने से पहले लोग कहते हैं कि आप अपवित्र हो जाएंगे, उनके दरबारी कहते हैं कि वहां का खाना पीना करेंगे तो आप अपवित्र हो जाएंगे। तो माधो सिंह सेकंड उनको देखते हुए दोस्तों दो चांदी के बड़े पात्र बनवाते हैं और दोस्तों उनमें गंगा जल भरकर वहां ले जा ले जाते हैं और दोस्तों उसी को पीते हैं और उसी से स्नान वगैरह करते हैं, तो वो अपवित्र रहते हैं। इसके लिए दोस्तों वो दो चांदी के बड़े पात्र मंगवाते हैं और दोस्तों बाद में जब वो वापस आते आते हैं तो ये चांदी के बड़े पात्र कहाँ रखे जाते हैं दोस्तों, ये रखे जाते हैं City Palace में। और ये जयपुर का जो City Palace है वहां पे दोस्तों अभी भी रखे हुए हैं। तो ये चांदी के पात्र किससे संबंधित है दोस्तों, ये माधो सिंह सेकंड से संबंधित है। और माधो सिंह सेकंड के दोस्तों अभी हम एक और कहानी पढ़ेंगे जो इसी से संबंधित है, माधो सिंह सेकंड। और दोस्तों माधो सिंह सेकंड की एक कहानी और क्या मिलती है कि जो माधो सिंह सेकंड है उन्होंने दोस्तों लोगों को या फिर अपने अतिथियों को ठहराने के लिए दोस्तों एक मुबारक महल का निर्माण करवाया। मुबारक महल, मुबारक महल का निर्माण किसने करवाया? ये करवाया माधो सिंह सेकंड। और मुबारक महल की दोस्तों क्या कहानी मिलती है कि जो मुबारक महल है दोस्तों, उसमें दोस्तों पुस्तकालय चलता है और वो राजाओं का खुद का प्राइवेट पुस्तकालय है, जिसको क्या कहा जाता है दोस्तों? पोथी खाना पोथी खाना ये पोथी खाना क्या है दोस्तों? पुस्तकालय। और दोस्तों यहाँ पर दोस्तों एक शास्त्रा, शास्त्रागार भी है और उसको क्या कहा जाता है दोस्तों? सिलह खाना तो एक क्या मिलता है दोस्तों यहाँ पर? शास्त्रागार। शास्त्रागार। और क्या उसको क्या नाम दिया गया दोस्तों? वो दिया गया सिलह खाना सिलह खाना तो ये हुआ दोस्तों हमारे जो जयपुर का City Palace है उसके बारे में। एक बार और दोस्तों जो ये राजपूत और मुगल शैली का दोस्तों मिश्रण माना जाता है, क्योंकि दोस्तों जयपुर वाले शासक थे वो मुगलों के अधीन थे और उनमें दोस्तों मुगलों के जो कला थी वो इसके अंदर आई हुई है दोस्तों। इसके इसके लिए इसको माना जाता है कि राजपूत मुगल शैली का दोस्तों ये क्या है, नमूना है। अब दोस्तों हम पढ़ने जा रहे हैं वो दोस्तों अलवर का City Palace. अलवर के City Palace का निर्माण करवाया किसने, उसके अलावा इसमें क्या क्या मिलता है तो देखते हैं दोस्तों। दोस्तों इसका निर्माण माना जाता है, इसका निर्माण बख्तावर सिंह ने करवाया। अलवर के दोस्तों राजा हुए एक बख्तावर सिंह, इनने इनका निर्माण करवाया। और दोस्तों ज्यादा बड़े इसके बारे में मिलता नहीं है, तो यही मिलता है इसका निर्माण बख्तावर सिंह ने करवाया। अब दोस्तों हमने उदयपुर का जो City Palace पढ़ा उसके बारे में देखा, इसके अलावा जयपुर और फिर अलवर का City Palace पढ़ा। तो दोस्तों City Palace के बारे में यही तीनों मिलते हैं। और दोस्तों एक City Palace के बारे में यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ये दो भागों में बटा हुआ है। एक का दोस्तों पार्ट है वो है जनाना City Palace का पार्ट और एक है दोस्तों मर्दाना। और इसी के अंदर दोस्तों ये एक में जनाना के पार्ट है दिलकुश महल, नवचौकी और दोस्तों मर्दाना के कुछ पार्ट मिलते हैं। तो ये हुआ दोस्तों हमारे City Palace का जो वर्णन मिलता है वो। और दोस्तों अब हम शुरू करेंगे Jag mandir और Jagniwas mahal. दोस्तों Jag mandir 2 जगह मिलेंगे और Jagniwas mahal उदयपुर में मिलेगा। तो शुरू करते हैं दोस्तों Jag mandir। Jag mandir और दूसरा कौन सा है दोस्तों? जगनिवास। दोस्तों जो Jag mandir है वो एक तो उदयपुर में प्राप्त होगा और एक कोटा में, और जो जगनिवास है वो केवल उदयपुर में प्राप्त होगा। अब दोस्तों इनमें देखते हैं इनका निर्माण किसने करवाया, इसके अंदर और क्या-क्या मिलता है, और दोस्तों इसमें कुछ घटनाएं मिलेगी वो भी देखते हैं। तो Jag mandir है वो दोस्तों है कहाँ पर, एक तो उदयपुर में और एक कहाँ पर है दोस्तों, वो है कोटा में। जो उदयपुर का Jag mandir है दोस्तों उसका निर्माण करवाया गया था, वो करवाया था कर्ण सिंह ने। और दोस्तों कर्ण सिंह ने इसका निर्माण प्रारंभ करवाया था, परंतु दोस्तों इसको पूर्ण किसने करवाया, वो करवाया था जगत सिंह प्रथम ने। और जगत सिंह प्रथम ने इसको पूर्ण करवाने के कारण इसका नाम क्या दिया गया दोस्तों, Jag mandir. तो उदयपुर वाले का निर्माण किसने शुरू करवाया, ये कर्ण सिंह ने। और कर्ण सिंह कौन है दोस्तों, ये है अमर सिंह के पुत्र।
अमर सिंह। और अमर सिंह किसके पुत्र हैं दोस्तों? ये है महाराणा प्रताप के पुत्र। तो अमर सिंह के पुत्र हो गए कर्ण सिंह। और दोस्तों इन्होंने किसके काल में, तो अमर सिंह प्रथम के काल में दोस्तों इन्होंने ये निर्माण प्रारंभ करवाया था। अमर सिंह के काल में ये निर्माण प्रारंभ करवाया था, परंतु दोस्तों ये पूर्ण नहीं हुआ उस टाइम। और कर्ण सिंह के बाद में दोस्तों आज जगत सिंह थे, जगत सिंह ने इसमें कुछ पार्ट जोड़ा और अपने नाम पर दोस्तों इसका नाम क्या कर दिया दोस्तों, जगत जगत जग मंदिर। तो जगत सिंह फर्स्ट के कारण ये क्या कहलाया दोस्तों, जग मंदिर। और ये किसने करवाया, पूर्ण करवाया। और प्रारंभ किसने करवाया दोस्तों, कर्ण सिंह ने। तो ये मिलता है दोस्तों जग मंदिर के बारे में, जो उदयपुर वाला जग मंदिर है उसके बारे में कि कर्ण सिंह ने इसको प्रारंभ करवाया। और दोस्तों ये कर्ण सिंह है कौन, अमर सिंह के पुत्र हैं। और अमर सिंह के काल में ये प्रारंभ हुआ। बाद में दोस्तों जगत सिंह ने इसको पूर्ण करवाया और उसी के नाम पर दोस्तों क्या नाम दिया गया, जग मंदिर। दोस्तों दिल्ली में एक मुगल शासक रहता है जहांगीर, और जहांगीर का पुत्र रहता है दोस्तों शाहजहां। शाहजहां का बचपन का नाम मिलता है दोस्तों खुर्रम। और खुर्रम जब जहांगीर के खिलाफ विद्रोह करता है तब दोस्तों वो कर्ण सिंह के पास शरण लेने आता है और कर्ण सिंह दोस्तों उसको शरण देता है। और वो देता कहाँ है दोस्तों, उसको रखता कहाँ है, वो रखता है जग मंदिर में। तो कर्ण सिंह ने खुर्रम को खुर्रम को शरण दी। कहाँ दी दोस्तों, ये दी थी जग मंदिर में। और कब किया था खुर्रम ने विद्रोह, तो वो किया था 1622 में। 1622 में दोस्तों उसको यहाँ शरण मिली थी। इसके अलावा दोस्तों अठारह सत्तावन का विद्रोह होता है, तब दोस्तों जो शासक रहते हैं वो रहते हैं स्वरूप सिंह, मेवाड़ के शासक स्वरूप सिंह रहते हैं। और वो दोस्तों 40 अंग्रेज परिवारों को यहाँ पर दोस्तों शरण देते हैं, 40 अंग्रेज परिवारों को शरण। और वो भी कहाँ दी जाती है दोस्तों, वो दी जाती है, दी जाती है जग मंदिर में। तो ये हुआ दोस्तों जग मंदिर के बारे में, जो उदयपुर वाला है उसके बारे में। अब दोस्तों दूसरा जग मंदिर शुरू करने जा रहे हैं और वो है कोटा का। कोटा के जग मंदिर के बारे में क्या कहानी मिलती है दोस्तों, कोटा के एक शासक रहते हैं दुर्जनसाल हाड़ा, और दुर्जनसाल हाड़ा की दोस्तों पत्नी रहती है ब्रज कुंवर, और उसने ही कोटा में दोस्तों जग मंदिर का निर्माण करवाया। तो दुर्जनसाल हाड़ा की पत्नी, दुर्जनसाल हाड़ा की पत्नी है कौन दोस्तों, ब्रज कंवर। अब दोस्तों ये ब्रज कंवर कौन है, ये ब्रज कंवर है दोस्तों मेवाड़ के एक शासक होंगे संग्राम सिंह सेकंड। जो सांगा थे दोस्तों वो है थे संग्राम सिंह प्रथम, और ये है दोस्तों संग्राम सिंह सेकंड जो दोस्तों सहेलियों की बाड़ी का निर्माण करवाते हैं। और इनकी दोस्तों पुत्री कौन है, ब्रज कंवर। और ब्रज कंवर दोस्तों किनकी पत्नी है, दुर्जन साल हाड़ा की। और ये ब्रज कंवर दोस्तों कहाँ जग मंदिर का निर्माण करवाती है, ये कोटा में। और ये है कहाँ दोस्तों, ये किशोर सागर तालाब है दोस्तों एक कोटा में, किशोर सागर तालाब के मध्य इसका निर्माण होता है दोस्तों जग मंदिर का। ये हुआ कोटा वाला जग मंदिर। और दोस्तों ये माना जाता है कि ये जगनिवास महल की नकल है दोस्तों, परंतु इसका नाम जग मंदिर है। तो ये हुआ दोस्तों कोटा का जग मंदिर और उदयपुर का जग मंदिर। अब दोस्तों हम पढ़ने जा रहे हैं वो है जगनिवास महल जो उदयपुर में है। और दोस्तों एक बात यहाँ जग मंदिर में ध्यान रखिएगा, ये पिछोला झील झील में है, पिछोला झील। अब दोस्तों जगनिवास महल के बारे में जानते हैं। इसका निर्माण किसने करवाया? इसका निर्माण करवाते हैं दोस्तों जगत सिंह सेकंड। और जगत सिंह सेकंड इसका निर्माण 1746 में करवाते हैं। बस दोस्तों इतना सा ही मिलता है इसके बारे में। ये कौन सा है दोस्तों? जगत सिंह सेकंड। यहाँ पे दोस्तों जगत सिंह प्रथम है और यहाँ है दोस्तों जगत सिंह सेकंड। और इसका निर्माण कब करवाते हैं दोस्तों? 1746 ईस्वी में इसका निर्माण करवाते हैं जगत सिंह सेकंड। और ये भी कहाँ है दोस्तों? ये है पिछोला झील के किनारे, पिछोला पिछोला झील के मध्य है दोस्तों, ये भी पिछोला झील के मध्य। ये हुआ दोस्तों हमारे जो जगनिवास और जग मंदिर महल है। और अब हम पढ़ेंगे दोस्तों जो समान प्रकार के नाम के जो हम महल पढ़ रहे हैं उनमें दोस्तों हमने पढ़ा जो जग मंदिर और जगनिवास महल है, उसके अलावा जो City Palace है उनके बारे में। और अब जो हम पढ़ रहे हैं वो पढ़ेंगे हवा महल। दोस्तों हवा महल तीन जगह मिलेंगे, उनमें दोस्तों दो का नाम तो हवा महल ही है और एक का नाम दोस्तों हवा महल की संज्ञा दी जाती है। तो दोस्तों उसके बारे में पढ़ते हैं। हवा महल कितनी जगह है, हवा महल का क्या रोल मिलता है। तो हवा महल, हवा महल जो हवा महल है दोस्तों, एक तो हमें पता रहता है कि जयपुर में मिलता है, उसके अलावा दोस्तों एक हवा महल है वो कोटा में है, और उसके अलावा दोस्तों एक खेतड़ी के महल मिलते हैं जिनको दोस्तों राजस्थान के दूसरे हवा महल कहा जाता है और उन्हें शेखावाटी का हवा महल कहा जाता है। तो हवा महल के बारे में पढ़ते हैं। तो पहला हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे जयपुर का हवा महल है वो, उसके बारे में पढ़ेंगे किसने इसका निर्माण करवाया। दूसरा हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे दोस्तों हवा महल है वो है खेतड़ी के महल, खेतड़ी महल, जिनको क्या कहा जाता है दोस्तों राजस्थान का दूसरा हवा महल और शेखावाटी का हवा महल, तो खेतड़ी महल। और तीसरा है दोस्तों कोटा का, ये है दोस्तों कोटा का। इसका निर्माण किसने करवाया? हवा महल। तो हवा महल जयपुर के बारे में पढ़ते हैं कि इसका निर्माण किसने करवाया। तो इसका निर्माण करवाया करवाते हैं वो करवाते हैं आमेर के एक शासक हैं सवाई प्रताप सिंह। तो निर्माता कौन है इसके? सवाई प्रताप सिंह। इसका निर्माण क्यों किया गया दोस्तों? इसका निर्माण किया गया जो रानियां थी उनको गणगौर की सवारी दिखाने के लिए इसका निर्माण किया गया था कि दोस्तों वो बाहर आके ना देखे, उन जो जाली जरों के बने हुए दोस्तों इसमें कई सारे, उनमें से दोस्तों गणगौर की सवारी देख ले। और गणगौर की सवारी दोस्तों वैसे फेमस है जयपुर की, तो इसलिए दोस्तों इसका निर्माण किया गया। तो निर्माता तो है सवाई प्रताप सिंह, और इसका निर्माण क्यों किया गया वो है दोस्तों रानियों के लिए गणगौर की सवारी हेतु इसका निर्माण किया गया। अब दोस्तों ये कब इसका निर्माण करवाते हैं? इसके निर्माता है दोस्तों ये निर्माता। और इसका निर्माण कब करवाते हैं दोस्तों? सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में इसका निर्माण करवाते हैं। इसमें दोस्तों पाँच मंजिला है। अब पाँच मंजिला के नाम क्या क्या मिलते हैं तो दोस्तों वो देख लेते हैं। इसमें दोस्तों जो पहली मंजिल है वो है शरद मंजिल, दूसरी मंजिल है वो है दोस्तों रत्न मंजिल, तीसरी है वो दोस्तों विचित्र मंजिल, चौथी है वो है दोस्तों प्रकाश मंजिल, और जो पांचवी मिलती है वो मिलती है हवा मंजिल। और हवा मंजिल के कारण दोस्तों इसका नाम हवा महल है। और दोस्तों इसमें जो जाली झरोखे मिलते हैं तो इसमें कुल खिड़कियाँ मिलती है वो मिलती है नौ सौ तिरपन। नौ सौ तिरपन क्या है दोस्तों? खिड़कियाँ, खिड़कियाँ। और झरोखे कितने हैं दोस्तों? वो है तीन सौ पैंसठ झरोखे। ये है दोस्तों तीन सौ पैंसठ झरोखे। और दोस्तों इसका निर्माण हमने देख ही लिया किस लिए, किसके लिए किया गया। और दोस्तों इसका जो आकार मिलता है वो कृष्ण के, कृष्ण के मुकुट के समान इसका आकार मिलता है। आकृति कैसी है दोस्तों इसकी? कृष्ण मुकुट के समान ये इसकी आकृति मिलती है। और दोस्तों इसके जो वास्तुकार हैं, वास्तुकार वो है दोस्तों लालचंद उस्ता, लालचंद उस्ता। ये दोस्तों इसको क्या है? वास्तुकार। ये मिलता है दोस्तों जो जयपुर का हवा महल है उसके बारे में कि इसका निर्माण सवाई प्रताप सिंह ने करवाया। ये पाँच मंजिला है, नौ सौ तिरपन खिड़कियाँ और तीन सौ पैंसठ इसमें क्या है दोस्तों? झरोखे। सत्रह सौ निन्यानवे में इसका निर्माण करवाया गया। और दोस्तों किस लिए निर्माण करवाया गया? इसका निर्माण रानियों को गणगौर की सवारी दिखाने के लिए इसका निर्माण करवाया गया। और दोस्तों इसका एक जो प्रवेश द्वार है वो जान लीजिएगा, इसका प्रवेश द्वार है आनंद पोल। ये मैं यही बता देता हूँ दोस्तों, आनंद पोल इसका क्या है दोस्तों? प्रवेश द्वार। याद रखिएगा दोस्तों, आनंद पोल इसका क्या हो गया? प्रवेश द्वार। अब दोस्तों हम पढ़ने जा रहे हैं वो खेतड़ी के महल। इनके बारे में क्या मिलता है दोस्तों? इनको क्यों ये संज्ञा दी गई कि ये हवा महल है? तो इनमें भी दोस्तों जाली झरोखों की दोस्तों बहुतायत है। और दोस्तों ये किस प्रकार बने हुए, इसका निर्माण किसने करवाया? तो इसका निर्माण करवाते हैं वो करवाते हैं खेतड़ी के जो महाराजा हैं वो भोपाल सिंह। और भोपाल सिंह इसका निर्माण दोस्तों ग्रीष्मकालीन विश्राम के लिए इसका निर्माण करवाते हैं। और दोस्तों जो खेतड़ी के महल है उनको क्या कहा जाता है? शेखावाटी के हवा महल। तो शुरू करते हैं दोस्तों, खेतड़ी के महल में क्या क्या है। तो निर्माता कौन है? भोपाल सिंह। भोपाल सिंह या इन्हीं का क्या नाम मिलता है दोस्तों? भोपाल सिंह। भोपाल सिंह इसके निर्माता है। और दोस्तों इसका कारण क्या है? जिस प्रकार इसका कारण मिलता है कि रानियों को गणगौर की सवारी के लिए, परंतु इसका क्या कारण है दोस्तों? वो है ग्रीष्मकाल में विश्राम हेतु। ग्रीष्मकाल में विश्राम हेतु इसका निर्माण किया गया। और दोस्तों इसको क्या कहा जाता है दोस्तों? राजस्थान का दूसरा हवा महल। राजस्थान का सेकंड हवा महल। और क्या कहा जाता है दोस्तों? शेखावाटी का हवा महल, शेखावाटी का हवा महल। तो ये मिलता है दोस्तों हमें खेतड़ी का जो महल मिलते हैं उनके बारे में कि शेखावाटी का हवा महल और राजस्थान का दूसरा हवा हवा महल। इसमें दोस्तों भूल भुलैया का भी निर्माण किया गया, जिसको जिसकी उपमा दी जाती है कि लखनऊ के भूल भुलैया के समान है। तो ये हुआ दोस्तों खेतड़ी का महल। अब दोस्तों खेतड़ी के बाद में हमारा जो शुरू होता है वो होता है कोटा का हवा महल। कोटा के हवा महल के बारे में दोस्तों इतना विस्तृत वर्णन है नहीं। इसका देश एक निर्माण करवाते हैं वो राजा हैं दोस्तों राम सिंह सेकंड, राम सिंह सेकंड। यही मिलता है दोस्तों। इसका निर्माता कौन है? राम सिंह सेकंड। और ये राम सिंह वही सेकंड है जो अठारह सत्तावन में दोस्तों यहाँ के राजा है। अठारह सत्तावन में जो कोटा के राजा हैं वो राम सिंह सेकंड ही दोस्तों हवा महल का निर्माता है। तो दोस्तों हमने City Palace पढ़ा, उसके अलावा जग मंदिर, जगनिवास महल और दोस्तों हवा महल के बारे में हमने जानकारी दी। जो समान प्रकार के महल है उनके बारे में हमने जाना। तो दोस्तों आज का यही समाप्त करते हैं। कल दोस्तों फिर मिलते हैं अलग प्रकार के जो महल है उनके बारे में। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल super 7 को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें।